हेलो डियर पेंट्स में लवडीन मेरे यूटीब चनल में आपको स्वागत दे आज में मना रहे हो सेवईया की खीर सेवईयों के खीर के लिए किन किन चीजों की आवश्यक्ता पड़ेगी देखिए पूरा वीडियो सेवईयों के खीर बनाने के लिए यहाँ पर हमने सेवईया लिए है यह रोस्टेड सेवईया को यूज़ किया है हमने सारे ड्राइफूट्स लिए है किश्मेज, काजू, बादाम, पिस्ता, कोकोनट, कटुकड़ा अब हम इन सभी ड्राइफूट्स को कट कर लेंगे आदा लीटर दूद को हम पकाएंगे और इसे तब तक पकाना है जब तक कि यह एक पाव न रह जाए सारे ड्राइफूट्स कट कर लिए हैं, कडाई में दो चम्मच गी डालेंगे और इसमें हम सारे ड्राइफ्रूट्स को रोस्ट करेंगे और सेमया को भी रोस्ट करेंगे आपको मेरे वीडियो कैसे लगते हैं? मुझे कमेंट में बताए यहाँ पर हम सभी ड्राइफ्रूट्स को एक साथ डाल करके रोस्ट करेंगे जब हम dry fruits को roast कर लेते हैं तो इसलिए बहुत अच्छा प्रेवर आता है खीर में एक crunchy scrub एक crunchy साट रेष्ट आता है इसे हल्का brown पुरी तक हम fry करेंगे आप अपने वीडियो मेरे सथ इंस्ट्राग्राम पर भी शेयर कर सकते हैं मैंने इंस्ट्राग्राम की लिंक अपने वीडियो में शेयर की है आप वहां से मुझे फॉलो कर सकते हैं अब हमारे ड्राइफूट्स कारे रोस्ट हो चुके आप देख सकते हैं ब्राउन हो चुके हैं अब हम इने निकाल देंगे अब जो हमारा बच्चा हुआ घी है उसमें हम सेवया जो हमारी है उससे हम फ्राइ करेंगे सबया रोस्टेड है इसलिए हम इसे ज्यादा फ्राइ नहीं करना है हलका सब गी में इसे फ्राइ करेंगे जिसी की जो इसमेल इसमें आती है हलकी सी वो ना आए और खीर बहुत टेस्टी बले मेरे सिर्ण को सिस्क्राइब करना ना भी ले तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें अब आप देख सकते हो यह फ्राइ हो चुकी है इसे भी हम निकाल लिए यह देखिए हमने निकाल लिया है दोनों को अब हम कड़ाई में हमने जो आदा लिटर दूद करन किया है वो डालेंगे इसे हम और थोड़ा सा पकाएंगे जिससे कि और यह थोड़ा सा अच्छे से गाड़ा हो जाए इसे गाड़ा होने तक हमें पकाना है जब तक दूद पक रहा है दूद के साथ हम इसमें चीनी भी डाल देंगे ताकि चीनी भी अच्छे से पक जाए दूद के साथ यह हमने आदी कटोरी यह हमने कटोरी छोटी ली है आप यह ध्यान देना कि कटोरी आपको छोटी लेनी है आदी कटोरी हमने शकर ली है और चम्मत से बताऊं तो हमने 5-6 चम्मत शकर ली है अगर आप ज्यादा मीठा खाते हैं तो आप ज्यादा चम्मत शकर भी ले सकते हैं पर मेने मीडियम निये हैं, शकर को इसमें अच्छे से, मिक्स करेंगे, दूद गाड़ा हो ज़ाने पर, हम इसमें, सेवाईया और सारे ड्रायफू cuál एट करेंगे दूद हुमार लगबग आदा होने पी आया है अब हम इसमें सेवाईया और ड्राइब फूट्स दोनों एड़ करेंगे दोनों को एड़ करने के बाद अच्छे से मिक्स करना है और अब इसमें से तब तक पकेंगे जब तक कि हमारी सेवाईया पक नहीं जाती अब आप देख सकते हैं हमारी सेवाईया भी बिल्कुल पक चुकी है अच्छे से मैंट चुकी है अब हम इसमें एक बड़ा चमच गी डालेंगे और इसमें हम घी को मिक्स कर देंगे गी से इसका टेस्ट बहुती रिस्टी आता है आप ज़रू ट्राइ करें यह ट्रिक और केस बन कर देंगे समय के खीर बन के त्यार हो चुकी है थैंक यू फ्रेंट्स लाइक और शेयर मैं वीडियो झालेंगे झालेंगे